हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel stock experts में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं suzlon energy के शेयर से रिलेटेड। इसके फाइनेंशियल डेटा को हम थोड़ा सा एनालाइज करेंगे। साथ ही साथ अगर हम देखें तो पिछले दो दिनों में इसमें हमें 23 टू 24 परसेंट के आसपास की ग्रोथ देखने मिली है। और दोस्तों अगर हम बात कर लें तो इसे एक प्रोजेक्ट मिला है जिससे रिलेटेड हमने पहले ही एक शॉर्ट वीडियो बनाया है, चैनल पे आप जाके ज़रूर देख सकते हैं उसे। वेल, चलिए जल्दी से स्टार्ट कर देते हैं आज का ये video without wasting your time. दोस्तों दोस्तों आज के दिन अगर हम देखें तो suzlon energy की जो करंट प्राइस चल रही है वो 7.5 रुपीस के आसपास है। 9.30% की हमें आज के दिन हमें इसमें ऐसी बढ़त देखने मिल रही है। पिछले पाँच दिनों का अगर मैं आपको डेटा बताऊं तो लगभग लगभग 22.61% के आसपास ये ग्रोथ हमें देखने मिल रही है। वन मंथ का दोस्तों अगर हम डेटा देख लें तो लगभग 39% के आसपास ग्रोथ यहाँ पे हमें देखने मिल चुका है। suzlon energy की अगर हम बात करें तो ग्रीन एनर्जी से रिलेटेड ये काम करते हैं, renewable energy सोर्स में ये काम करते हैं। और पिछले दो दिनों में जो ये ग्रोथ देखने मिली है इसके पीछे इनका एक दोस्तों ऑर्डर है जो इन्हें मिला है। सीएलपी इंडिया के द्वारा ये ऑर्डर मिला है, सिद्धपुर गुजरात में इसे इन्हें पूरा करना है। और लगभग अगर मैं आपको बताऊं तो 252 मेगावाट के रिलेटेड ये प्रोजेक्ट है, यानी कि 252 मेगावाट तक दोस्तों इनको इंस्टॉल करना है renewable energy Siddhpur India में, ये इनका प्रोजेक्ट है। और इसी के बाद अगर हम देखें तो पिछले दो दिनों में suzlon energy में हमें ऐसी बढ़त देखने मिल रही है। साथ ही साथ दोस्तों अगर मैं आपको एनएसई के साइट पे लेके आऊँ, आज ही के दिन की अगर हम बात कर लें ट्रेड ऑप्शन में तो 45% के आसपास डिलीवर पे क्वांटिटी उठाई गई है। जी हाँ दोस्तों, आप सही सुन रहे हैं, 11 करोड़ के आसपास यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है क्वांटिटी, जिसमें से 5 करोड़ के आसपास डिलीवर पे उठाया गया है। यानी कि काफ़ी सारे लोग इसमें लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करने के लिए जा रहे हैं और इसी से रिलेटेड दोस्तों हम न्यूज़ बना रहे हैं। अगर हम देखें तो सबसे पहले इनका हम एक बार फाइनेंशियल एनालिसिस कर लेते हैं। अभी तक इनका Q4 का रिजल्ट आया नहीं है और प्रमोटर होल्डिंग की अगर हम बात कर लें तो प्रमोटर सिर्फ 17% के आसपास है और उसमें भी दोस्तों 88.54% प्लेज पे शेयर है, यानी कि गिरवी पे शेयर है। ये हमें अच्छा देखने नहीं मिलता है। कंपनी धीरे धीरे दोस्तों लॉस में है, एक बार प्रॉफिट में आई थी लेकिन अगर हम पिछले 3-4 क्वार्टर की बात कर लें तो कंपनी लॉस में ही है।
Q3 के रिजल्ट की अगर हम बात करें, माफ़ कीजिएगा Q2 की बात करें तो उसमें ये प्रॉफिट में थे, सितंबर 2020 की बात है, बट Q3 में वापस से लॉस में आ गए और अभी तक Q4 का रिजल्ट दोस्तों आया नहीं है। suzlon energy की दोस्तों अगर हम यहाँ पे फाइनेंशियल डेटा को थोड़ा सा एनालाइज करते हैं तो यहाँ पे हमें कुछ खास देखने तो नहीं मिलता है और इसीलिए दोस्तों यहाँ पे हम ये वीडियो भी बना रहे हैं ताकि आप यहाँ पे सावधान हो जाएं। ऐसे शेयरों में दोस्तों आपको ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, यही हम आपको कहना चाहते हैं। साथ ही साथ अगर मैं आपको इनका थोड़ा सा और डेटा बताऊं, फाइनेंशियल डेटा, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी पे डेप्थ 11,000 करोड़ रुपीस के आसपास है, 11,893 करोड़ रुपीस के आसपास। प्रॉफिट ग्रोथ कंपनी का धीरे धीरे नीचे गिर ही रहा है, बुक वैल्यू माइनस टेन में है और अगर हम आर ओ सी ई की बात कर लें तो वो भी minus three hundred and ten percent पे चल रहा है, जो कि बिल्कुल ही बुरी बात है दोस्तों। यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊं, अगर आप suzlon energy में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो हाई रिस्क ये कंपनी है। सबसे पहली बात तो दोस्तों यहाँ पे रिस्क ज़्यादा है, बट साथ ही साथ इससे रिलेटेड अगर हम देखें तो इसके पास जो एक दोस्तों पॉजिटिव पॉइंट है वो ये है कि ये renewable energy में काम कर रही है। इंडिया धीरे धीरे renewable energy में काफ़ी आगे बढ़ रहा है और अगर हम देखें तो आगे आने वाले दिनों में स्कोप भी renewable energy का काफ़ी अच्छा है। मतलब कंपनी के लिए दोस्तों काम धीरे धीरे आता रहेगा। अगर कंपनी अपने को संभालने में दोस्तों सफल रही, अच्छे से दोस्तों ये स्टेबिलिटी के साथ खड़ी रही, तो पक्का आगे अगर हम देखें तो suzlon energy अच्छा काम कर सकती है। बट यहाँ पे ये एक स्मॉल कैप कंपनी है और इसीलिए हम आपको ये भी सुझाव देना चाहेंगे, आप स्मॉल कैप में ज़्यादा बिल्कुल मत इन्वेस्ट कीजिए। काफ़ी सारे Retail इन्वेस्टर्स हों या काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स ही होते हैं दोस्तों जो कि ऐसा सोचते हैं कि स्मॉल कैप में उन्हें फट से पैसा मिल जाएगा। वेल, ऐसा होता भी है कई बार, लेकिन दोस्तों कई बार ऐसा भी होता है कि आप अपना पैसा गंवा भी देते हैं। और शेयर मार्केट में एक बेसिक रूल है दोस्तों, अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो आपको अच्छा खासा रिटर्न मिल जाता है, लेकिन आप अगर ट्रेडिंग करते हैं या शॉर्ट टर्म के लिए देखते हैं तो आपको रिजल्ट तो मिलता है, लेकिन वो एक्सपीरियंस लोगों को मिलता है दोस्तों। आप अगर नए हैं तो आपने काफ़ी बार यहाँ पे लॉस भी सहा होगा, मेनली आपने दो तीन बार प्रॉफिट भी निकाला होगा, बट उससे ज़्यादा दोस्तों आप लॉस ही सहते हैं। और इसीलिए अगर आप कभी भी शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप अपना ज़्यादातर पैसा लार्ज कैप स्टॉक्स पे लगाएं और थोड़ा लॉन्ग टर्म के लिए लगाएं दोस्तों, वहाँ पे अच्छा होता है, वहाँ पे आपको ज़्यादा दोस्तों कुछ गिरने का संभावना रहता नहीं है। मिड कैप में अगर हम देखें तो वहाँ पे भी आप लगा सकते हैं। स्मॉल कैप में थोड़ा थोड़ा अमाउंट लगाइए दोस्तों, suzlon energy उसी में से आता है। अगर आप इसकी प्राइस देखेंगे तो पिछले एक महीने के अंदर अच्छी खासी फ्लक्चुएट हुई है, 40% के आसपास हमें ग्रोथ देखने मिल रही है, बिल्कुल अच्छी बात है। बट यहाँ पे कंपनी के अगर हम फंडामेंटल की बात कर लें तो वो अभी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है नहीं। साथ ही साथ एक जो पॉजिटिव पॉइंट कंपनी के पास है वो renewable energy सोर्स का है, जो कि अगर हम देखें तो आगे धीरे धीरे बढ़ने ही वाला है।
एक हिसाब से अगर आप इसमें इन्वेस्ट भी करना चाहते हैं तो बहुत एक छोटा अमाउंट इन्वेस्ट कीजिए, ज़्यादा बड़ा अमाउंट बिल्कुल मत इन्वेस्ट कीजिए इस शेयर में। और यही हमारी दोस्तों आपके लिए सलाह रहेगी। और बाकी इसी के साथ दोस्तों आज का ये वीडियो हम समाप्त करना चाहेंगे। अगर आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और दोस्तों नीचे कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। लाइक करके दोस्तों आप हमारा उत्साह ज़रूर बढ़ाइए, हमें दोस्तों प्रेरणा मिलती है कि हम आपके लिए ऐसे ही वीडियो बनाते रहें, तो लाइक ज़रूर करिएगा। और इसी के साथ आज का वीडियो हम समाप्त करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।